नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर तरुण और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Hibiscus Powder को एक्सटर्नली अप्लाई कैसे करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप उसको इंटरनली कैसे आप उसको लेंगे और क्या-क्या उसके अदर हेल्थ बेनिफिट्स हैं बालों के अलावा। तो उस वीडियो में मैंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं, आप जाके मेरा प्रीवियसली वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपको सारी चीज़ें पता लग जाएंगी कि आपको कितनी मात्रा में लेना है और किस किस कंडीशन में आपको इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे मैं अप्लाई करने के लिए बता रहा हूँ, लेकिन साथ में आप जो है उसको खा भी सकते हैं, ठीक है। तो अप्लाई करने के लिए जिन लो-, जिन दोस्तों के बाल सफ़ेद हो गए हैं उनको अप्लाई करना है। सर के बाल सफ़ेद हो तो सर पे कीजिए, दाढ़ी के बाल भी सफ़ेद हो गए हैं उम्र से पहले तो आप जो है दाढ़ी के बाल पे भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल है, कहाँ से मिलेगा ये मैंने उस वीडियो में बताया था, क्योंकि इसको ढूंढना लोगों को लगता है काफ़ी मुश्किल है, बट आज के समय में कोई भी चीज़ आप ढूंढेंगे वो मिल जाएगी, ईजिली आपको मिल जाएगी। तो सबसे पहले Hibiscus Powder जो है गुड़हल के फूल से ही बना हुआ एक पाउडर है, जो कि इंडिया में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए कॉस्टली नहीं है, काफ़ी सस्ता है। तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए या फिर आप जो है मेडिकल पे जाइए, वहाँ पे देखिए Hibiscus Powder मिलता है आपको या फिर नहीं मिलता है, किसी भी कंपनी का आप ले लीजिए। सेकंड, अगर आप इसको ऑनलाइन लेते हैं तो आप किसी अच्छी कंपनी से आप ले लीजिए इसको, अच्छी कंपनी या अच्छी वेबसाइट से आप इसको ले लीजिए, कॉस्टली नहीं है, ढाई सौ ग्राम के लगभग ये ढाई सौ रुपये का आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत दिन चलता है। चलिए जान लेते हैं आप इसको किस तरीके से अप्लाई करेंगे। तो पहली चीज़ ये है कि काफ़ी लोग पूछते हैं कि हमें कितने चम्मच ये डालना है और कितने चम्मच ये डालना है। उसका मैं बेस्ट सॉल्यूशन आपको बताता हूँ। जैसे डिपेंड करती है कि आपकी जो बालों की ग्रोथ कितनी है, आपके सर पे कितने बाल हैं, उनकी डेंसिटी कितनी है। आपके अगर छोटे-छोटे बाल हैं तो आपको एक एक चम्मच सफिशिएंट है। आपको इसमें दो चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। नंबर वन है दोस्तों इसमें Hibiscus Powder, जो मैंने आपको बता दिया है, जो कि गुड़हल के फूल का बना हुआ पाउडर है। सेकंड, आपको इसमें यूज़ करना है आंवला पाउडर। छोटे छोटे बाल हैं तो एक चम्मच आंवला पाउडर ले लीजिए, एक चम्मच आप गुड़हल के फूल का पाउडर ले लीजिए। ओके, इसको आपने मिक्स करके इसका पेस्ट आप बना लीजिए। मिक्स करने के लिए आप इसमें जो है पानी डाल लीजिए, इसका आपने पेस्ट बनाना है। पानी आप कितना डालना है वो आप अपने अकॉर्डिंगली आप देख लीजिए कितना बनाना है, ठीक है, जिससे कि आराम से इसका पेस्ट बन जाए। अब जिन लोगों के जो है बाल बहुत ज़्यादा हैं, दाढ़ी भी जो उनकी बड़ी बड़ी है, तो उनको दो तीन चम्मच लेना पड़ेगा Hibiscus Powder, दो तीन चम्मच लेना पड़ेगा आंवला पाउडर। कहने का मतलब मेरा यहाँ पे ये है कि आपको फिफ्टी परसेंट ये लेना है और फिफ्टी परसेंट ये लेना है। Fifty percent hibiscus powder, fifty percent amla powder, दोनों को आप मिक्स कर लीजिए किसी कटोरी में या किसी और बर्तन में। उसमें आप जो है पानी अपने अकॉर्डिंग आप डालिए जिससे कि वो पेस्ट बन जाए। पेस्ट किस तरीके से होता है जो कि आपके बालों पे अप्लाई रहे, बिल्कुल ऐसा नहीं लगाना कि लगाया और वो निकल जाए, लगाया और निकल जाए, ऐसा नहीं करना है। उसको आप पेस्ट बनाइए, अच्छे से आप उसको बनाइए जो कि आपके बालों पे लगा रहे, चालीस पैंतालीस मिनट तक उसको आप लगा रहने दीजिए, ठीक है। आपने उसको मिक्स करके लगा लिया।
साइड इफेक्ट इसको कुछ भी नहीं है, ना ही इसके अंदर कोई ऐसा केमिकल है कि आपके सर में जलन होगी, खुजली होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसको आप अप्लाई कर लीजिए। तो लगा रहने के बाद आप इसको लगभग 40 से 45 मिनट तक आप इसको कंटिन्यू में लगा रहने दीजिए और इसके बाद जो आप अपना सर धो लीजिए। किसी भी शैम्पू से आप जो है सर धो सकते हैं, गुनगुने पानी से या फिर नॉर्मल पानी से आप जो है इसको धो लीजिए, ठीक है। जो भी आप इसको निकाल लीजिए, ये मेहंदी की तरह होता है। तो आप इसको कंटिन्यू में अप्लाई कर सकते हैं। कंटिन्यू का मीन्स है कि आप इसको हफ्ते में एक या दो बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी ओपिनियन ये है कि सात दिन में आप जो इसको एक बार कीजिए, संडे टू संडे आप इसको यूज़ कीजिए कि सात दिन में आपको एक बार ही इस्तेमाल करना है। चालीस मिनट तक इसको अप्लाई जरूर करें जिससे कि आपको और अच्छे बेनिफिट्स मिलें। और अच्छे बेनिफिट्स के लिए आप जो है इसका पाउडर भी खाना शुरू कर दीजिए, ठीक है। खाने का मैंने आपको बताया कि काफ़ी जगह हेल्पफुल है ये, premature hair greying में खास करके, स्किन वाली कंडीशन में खास करके, स्किन की जो कंडीशन है इसको ठीक करती है, स्किन की जो शाइनिंग है ये उसको भी बढ़ाती है। तो आप इसको खाने में अगर आप देखना चाहते हैं किस तरीके से लिया जाता है तो लास्ट वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसको शहद के साथ लीजिए, वन फोर्थ चम्मच आप लीजिए, ठीक है, आधे से आधा चम्मच आप इसको लीजिए, या फिर जिनकी हेल्थ अच्छी है, कोई परेशानी नहीं है, हेल्दी है, तो वो आधा चम्मच भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उस वीडियो में मैंने केवल वन फोर्थ चम्मच बताया, आधे से आधा चम्मच आप जो आधा चम्मच भी ले सकते हैं। तो वन फोर्थ चम्मच आप लीजिए, सुबह शाम, सुबह शाम आप इसको ले लीजिए, शहद में मिला के आप इसको ले लीजिए कि आपने एक चम्मच शहद लिया, वन फोर्थ चम्मच आपने जो उसमें पाउडर मिला लिया और आप इसको ऐसे ही खा लीजिए। आंवला पाउडर खाना चाहते हैं तो उसको भी आप खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी काफ़ी हेल्पफुल है हमारी बॉडी के लिए, हमारे बालों के लिए। तो आप इसको लीजिए सुबह शाम, सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ भी आप इसको ले सकते हैं। यदि शहद नहीं है, शायद हमें पचता नहीं है, शायद हमें अच्छा लगता, ऐसा है तो आप इसको गुनगुने पानी के साथ आप ले लीजिए, पाउडर डालिए, ऊपर से आप गुनगुना पानी आप पी लीजिए, दिन में दो बार आप इसको कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों I hope video आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप जो है मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए। Thank you so much.